हेलो एवरीवन, आज हम लोग एक पोएम पढ़ने वाले हैं, how the little kite learn to fly. एक लिटिल काइट है जो उड़ना सीखता है। चलिए हम लोग इस पोएम को देखते हैं और इसमें क्या मीनिंग है। और सबसे पहले हम लोग इसका समरी को पहले जान लेंगे थोड़ा सा, ताकि आपको समझने में भी बहुत आसानी हो। इस पोएम का समरी कहता है, this poem is about a little kite that learns to fly. It shows how the kite who was afraid of flying at first slowly stopped being afraid and learned to fly. मतलब समरी आपके बुक में ही दिया हुआ है, पोएम के एंड में वो आप देखेंगे वहाँ पे दिया हुआ है कि एक लिटिल काइट जो उड़ना, उड़ना चाहता है लेकिन वो काफ़ी डरता है स्टार्टिंग में, लेकिन जब वो डरना छोड़ दिया और जब वो कोशिश करना शुरू किया तब वो फाइनली उड़ने लगा और वो सीख गया कैसे उड़ा जाता है। तो कोशिश करने से हम लोग सब कुछ सीख सकते हैं, यही इस पोएम से हम लोग सीखेंगे, ठीक है, कि कैसे वो छोटा सा काइट जो है वो सीखता है और अपने ड्रीम को अचीव करता है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसको। चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। I never can do it, ये एक छोटा सा काइट जो है वो बोल रहा है, I never can do it, मैं कभी नहीं कर सकता। The little kite said, जो छोटा काइट है वो बोलता है, as he looked at the others high over his head, जैसे ही वो दूसरे काइट्स को अपने सर के ऊपर आसमान में उड़ता हुआ देखता है और देखते हुए वो बोलता है कि मेरे से तो नहीं हो पाएगा ये, मैं नहीं उड़ पाऊंगा कभी। I know I should fall if I try to fly, अगर मैं ट्राई भी करूंगा उड़ने के लिए तो मैं गिर जाऊंगा। Try said the big kite, only try. बड़ा काइट एक होता है वहाँ पे, वो बोलता है इस छोटे काइट को कि तुम ट्राई करो, सिर्फ ट्राई करो, और I fear you never will learn at all, या तो मुझे डर लगता है कि मुझे तो ऐसा डर है कि तुम कभी उड़ ही नहीं पाओगे, कभी लर्न नहीं कर पाओगे, तुम कभी सीख नहीं पाओगे उड़ना कैसे उड़ा जाता है, तुम ट्राई ही नहीं कर रहे हो, तुम ट्राई करो पहले। But the little kite said, छोटा काइट जो है वो बोलता है, I am afraid I will fall, मैं तो गिर जाऊंगा, मुझे तो डर लग रहा है, मैं तो गिर ही जाऊंगा। वो बड़े काइट को ऐसा बोला। The big kite nodded, बड़ा काइट जो है अपना सर को हिलाता है और वहाँ से वो निकल जाता है ये कहते हुए, आह well good bye, I am off, मैं निकलता हूँ यार, ठीक है। And he rose toward the tranquil sky, और वो जो है पीसफुल स्काई में, शांत जो आसमान है उसमें वो हवा में ऊपर की तरफ उड़ जाता है, उड़ जाता है। राइज का फॉर्म है रोज, है ना, राइज का ही फॉर्म है रोज, तो वो हवा में राइज कर जाता है। जो खुला आसमान है, शांत आसमान जो है, ट्रैंक्विल का मतलब ही होता है शांत होना, पीसफुल, काम, शांत आसमान में वो उड़ जाता है ऊपर की ओर।
Then the little kite's paper stirred at the sight. उसी समय जो छोटा काइट है उसका जो पेपर है वो थोड़ा सा हिलता है। स्टर्ड का मतलब moved slide slightly. And trembling he shook himself free for flight. और वो अपने आप को शेक करता है, हिलाता है, थोड़ा कपकपाता है वो जो छोटा काइट है उड़ने के लिए। फर्स्ट वर्लिंग एंड फ्राइटेंड, पहले तो वो घूमता है राउंड राउंड, वर्लिंग का मतलब घूमता है। ऐसे आप जब पतंग आप उड़ाए होंगे कभी, काइट को जब आपने कोशिश किया होगा उड़ाने के लिए, तो आपने देखा होगा कि स्टार्टिंग में वो घूमता है हवा में ऐसे ऐसे, ठीक है। जब आप अच्छे से हैंडल करते हैं उसको तब वो ठीक से ऊपर की तरफ राइज करता है। तो पहले वो घूमा राउंड राउंड और उसके बाद डर भी रहा था, फ्राइटेंड। देन ब्रेवर ग्रोन, फिर वो थोड़ा सा हिम्मत दिखाता है। Up up he rose through the air alone, और वो थोड़ा थोड़ा ऊपर उठते ही गया, हवा में ऊपर उठते ही गया, रोज करते ही गया, अकेला अकेला ही वो हवा में ऊपर उठता गया। Till the big kite looking down could see, जब तक कि वो जो ऊपर का जो बड़ा काइट जो आसमान में उड़ रहा था वो नीचे देखा, तब वो देख पा रहा था इस छोटे काइट को ऊपर आता हुआ, तब तक वो ऊपर जाता ही गया, ठीक है, ताकि ऊपर का काइट जो है वो इसको देख पाए। The little one rising steadily, और जो ये छोटा काइट था ये एकदम मतलब स्टीडिली ऊपर की तरफ जा ही रहा था, ठीक है। Then how the little kite thrilled with pride, और फिर वो जो काइट है उसके अंदर पूरा एक्साइटमेंट सा भर गया, वो काफ़ी गौरव फील करने लगा, वो बहुत प्राउड फील करने लगा हवा में उड़ने के बाद, क्योंकि उसका सपना पूरा हो रहा था उड़ने का। वो उड़ना सीख रहा था, ऑलमोस्ट सीख ही गया था, वो हवा में था, एकदम ऊपर जा रहा था। As he sailed with the big kite side by side, जैसे वो जो बड़ा काइट ऊपर में था उसके साइड साइड में वो उड़ने लगा था, इसीलिए उसको बहुत प्राउड फील हो रहा था, वो बहुत एक्साइटेड था हवा में जब बड़े काइट्स के साथ वो ऊपर में उड़ रहा था, ट्रैंक्विल स्काई में जा रहा था वो। While far below he could see the ground and the boys like small spots moving round, और वो आसमान से ऊपर से देख रहा था नीचे, दूर नीचे की तरफ देख रहा था ग्राउंड में, जहाँ पे जो लड़के हैं, छोटे बॉयज़ हैं, लड़के जो हैं वो छोटा-छोटा स्पॉट्स की तरह दिख रहे हैं जो ग्राउंड में मूव कर रहे हैं, इधर उधर राउंड राउंड घूम रहे हैं, है ना। आसमान से बहुत ऊपर से जब वो छोटा काइट नीचे देख रहा था ग्राउंड में, तब उसको नीचे खेलता हुआ जो बच्चा है वो उसको छोटे-छोटे स्पॉट्स की तरह दिख रहे थे। They rested high in the quiet air and only the birds and clouds were there. और वो लोग एकदम टॉप लेवल पे, एकदम हवा का जो ऊंचा स्थान होता है आसमान में, एकदम ऊंचा हाई जगह पे, वहाँ पे वो लोग रेस्ट कर रहे थे। क्यों वहाँ पे रेस्ट कर पा रहे थे? क्योंकि वहाँ पे हवा जो था वो क्वाइट था, मतलब शांत हवा था, हवा में ज़्यादा हरकत नहीं था, बहुत ऊंचे आसमान में, है ना। तब वहाँ पे ये जो काइट्स है वहाँ पे वो आराम कर रहे थे, स्पेशली ये छोटा वाला काइट बता रहा है। They rested They rested high in the quiet air and only the birds and clouds were there. और उस जगह पे, वो जहाँ पे शांत हवा था, क्वाइट एयर था, वहाँ पे और कुछ नहीं बल्कि सिर्फ बर्ड्स थे और क्लाउड्स, मतलब बादल थे और बर्ड्स थे। Oh how happy I am, the little kite cried, and all because I was brave and tried. और क्या बोलता है अंतिम में वो, क्योंकि वो समझ पाता है कि वो इतना खुश क्यों है। वो खुश इसलिए वो चिल्ला करके बोलता है कि वो खुश जो है, ओ how happy I am, वो कितना जो खुश है वो, वो बस इसलिए खुश है क्योंकि वो हिम्मत दिखाया, क्योंकि वो ब्रेव है और उसने कोशिश की, और उसने कोशिश की, and tried, I was brave and tried. मैंने अपना बहादुरी दिखाया और मैंने कोशिश किया। ऐसा छोटा जो काइट था वो हवा में था, ऊपर एयर में रेस्ट करते हुए ऐसा सोच रहा था कि मैं कितना खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? क्योंकि मैंने बहादुरी दिखाई और कोशिश की, तभी तो मैं अभी आसमान में, अभी हवा में रेस्ट कर रहा हूँ और उड़ पा रहा हूँ। मेरे सपने पूरे हुए, मैं उड़ना सीख गया। कैसे सीख गया? बहादुरी और बार-बार कोशिश करने के वजह से मैं सीख गया। तो ये पोएम यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा आपको ज़रूर कमेंट करके बताइए, और कौन सा चैप्टर चाहिए या कोई भी जो भी आपको एक्सप्लेनेशन या क्वेश्चन आंसर चाहिए वो कमेंट करके बताइए। और चैनल को सपोर्ट कीजिए, चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ताकि मैं मोटिवेट होकर के आपको और भी सारे चैप्टर्स के वीडियोस, इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आंसर वीडियोस है वो आपको प्रोवाइड कर पाऊँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and have a nice day.